नमस्ते फ्रेंड्स आप सब जैसे हो आई होप आप सब ठीक होंगे और घर पे होंगे देखिए यहां पे मैंने बच्चे हुई कत्रन का यूज कर रही हूं और फाइव बाइव फाइव इंचिस के असे स्क्वेर लिए हैं इससे हमें ऐसे फोल्ड करना है और सेंटर में से अब यहां पर हमें इस तरीके से मैंने इस तरीके से रख लेना है और यहां पि हमें शिलाई कर लेनी है यहां से लेकिंगे यहां तक देखिए इस तरीके से हमें सिलाई करनी है तो यह हमारा सिलाई हो चुकी है अब जो सारे थे उसको भी हमने उसी तरीके से सिलाई करके ऐसे जोड़ लियें देखिए अब हमें क्या करना है इस तरीके से यह जो दोनों स्क्वेर है उसे हमें स्टीच करके जोड़ लेना है तो यह जोड़ चुका है अब ऐसे मैंने फॉर स्क्वेर को जोड़ के ऐसी बॉर्डर बना ली है तीन अब इसे भी हम जोड़ के सिलाई कर देंगे इस तरीके से अब ती जो हमारा पार्टे उसे भी छोड़ लेंगे तो यह हमारा जूट चुका है अब मैंने इसी के नाफ से फॉर्म कट किया है और नीचे सिंपल सा कुर्ती वेस्ट का कपड़ा यूज किया है और इसे पूरे रावन में स्टीच करूँगे और दोस्तो अगर आपको फॉर्म नहीं लगाना है तो आप ऐसे जो पूराने कपड़े होते हैं उसकी दो चार लेयर अंदर की और रख दीजिए और फिर इस तरीके से स्टीच कर लिजिएगा तो भी कोई दिकर नहीं है ये आराम से इजिली बन जाएगा तो देखें यहां पे हमने जोड़के अच्छे से सिलाइका लिए अब मैंने ये बड़ी लंबी से स्क्रोस में कट की हुई पाइपन ली है और यहां पे यह जो कॉर्णर है वहां पे हम थोड़ा सा राउंड से देंगे आपको स्क्वेर रखना है तो वही रख सकते हैं अब इसलिए देखें यहां से स्टार्ट करना कहीं से भी आप स्टार्ट कर सकते हैं और नीचे की और रखना है फॉल्ड करके और पूरे राउंड में हमें सिलाई कर लेनी है और दोस्तों आपको जला सा भी वीडियो अच्छा लगे उप्यों के लगे तो प्लीस लाइक शर कमेंट जरूर करना दोस्तों अब देखिए यहां पर मैंने यह दोनों जहां पर हमने स्टार्ट किया ता वहां पर से कट करके पाइपिन को ऐसे लगा दिया है अब इसे उपर की और लेना है और ऐसे फोल्ड करना है और इसके उपर सिलाई कर लेनी है तो देखिए यहां पर हमने पूरे सरकल में ऐसे फोल्ड करके स्टीच कर लिया है तो यह देखिए दोस्तों आप इसे आप डूर्मेट की तरह यूज कर सकती है टैबलमेट की तरह यूज कर सकती है अपने हिसाब से आप इसे यूज कर सकती है रजाय भी बना सकती है इस त